पिछली वीडियो में हमने आपको हाइड्रोपोनिक चारे के बारे में बताया कि किस तरह पश्यों के लिए हाइड्रोपोनिक चारा बिना मिट्टी और कम पाने के घर पर ही साल भर उगाया जा सकता है पशुपालक अपने घर पर अजोला कैसे लगा सकते हैं और अजोला के क्या-क्या फाइदे होते हैं इसकी पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में देंगे इससे पहले यदि अभी तक आपने हमारे यूटूब चैनल टेक्निकल फार्मिंग को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन भी दबाएं ताकि आगयाने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे ये है डौक्टर शिला सिंग डौक्टर शिला सिंग एनिमल हजबेंडे डिपार्टमेंट में सब्सक्राइब लिक आइम डौक्टर शिला सिंग से अजोला के बारे में पूरी जानकरी लेते हैं नमस्कार, आज हम किसान भाईयों को एक चारे के नई किसम अजोला उगाना सिखाएंगे अजोला एक छोटा सा पानी का पोदा है जिसमें प्रोटीन की मातरा लगरब 25% होती है और इसको उगाना बहुती आसान और ये बहुती सस्ता होता है इसको उगाने के लिए हमें बहुत कुछ ज्यादा नहीं चाहिए सिर्फ एक हमें तलाब की जरूरत, छोटा से पॉंट की जरूरत होती है जिसके लिए हम लगबग 20 फुट बाई 3 फुट का हम एक तलाब बनाने के लिए कोई हमें बहुत ज्यादा उसकी भी हमें माटिरियल नहीं चाहिए होता है हम कुछ दो लेयर इंटों की बना करके उसको पर एक हार्ड पॉलिथीन लगा सकते हैं और उस पॉलिथीन के अंदर लगबग 8 लीटर पानी पर स्क्वेर फुट के इसाब से यानि अगर हमने 20 बैटीन फुट के लिया 600 फुट के अंदर तो हम 500 लीटर पानी उसके अंदर डाल सकते हैं जिससे लगबग 4 इंच पानी उसके अंदर खड़ा होना चाहिए उसके बाद उसमें हम लगबग 2 किलो गाय का गोबर ताजा और उसमें इतनी ही छनी हुई उपजाओ मिट्टी मिलाकर और उसमें लगबग 25 ग्राम सिंगल सुपर फासफेट खाद मिलाकर हम एक घोल बना लेते हैं और उस गोल को यूनिफॉर्म ली अच्छी तरह से उसमें पानी में मिला देते हैं उसके बाद में लगबग 1 किलो अजोला कल्चर जो फ्रेस पॉंड से लेकर के उसमें हम मिला देते हैं अच्छी तरह से यूनिफॉर्म ली और उसको फिर हम रख देते हैं 15 दिन के अंदर उसके अंदर अजोला की एक अच्छी तरह से कॉमपअट लेर बन जाती है जो अजोला फोडर खिलाने के लिए त्यार है इसको हर्वेस्ट करने के लिए हम एक चलनी की सायता से उपर से इसको लेर को हम इकठा कर सकते हैं और लगबग दो किलो अजोला हम को तीजी से ग्रोव होने वाला चारा है जो एक रात बर के अंदर उसको अपने पॉंट को पूरा कवर कर लेगा इस तरह से हम रोज आना हम इससे दो किलो चारा ले सकते हैं उसको चारे को हम थोड़ा सा धो करके थोड़ा पाणी उसका निकाल करके और पशों को उसी तरह से ह दूद की मातरा को भी ये बढ़ाता है. मैंने जैसे बताया था, अजुला एक प्रोटीन रिच एक फोडर है, जो बाकी जो अविलेबल चारे हैं, उनमें लगबग सबसे ज़्यादा इसके अंदर प्रोटीन कंटेंट होता है, तो इसको खिलाएंगे, पशुका स्वासेत्य अच्छा रहेगा, उसकी फर्टिलिटी अच्छी जाएगी, उसका दूद अच्छा होएगा, ये सारे उसके अंदर, जो भी अच्छे हरे चारे के अंदर गुण होती हैं, वो सारे गुण अजुला के अंदर भी उबलब्द हैं. हाँ, इसके अंदर लगबग एक किलो बीज भोत होता है, क्योंकि ये बहुत जल्दी इसकी बड़िंग, साइड बड़िंग से ये फैलता है, तो ये पंदरा दिन के अंदर पूरे कोट को पूरा कवर कर लेता है, पंदरा दिन के बाद में हम इसको, जैसे बीस बाई तीन का है, तो इसमें लगबग हम आर्दस किसानों को, हम एक साथ में हम इसका बीज उपलब्द करवा सकते हैं. नहीं, उपरी लिमिट तो हरे चारे की जैसी ही है, कोई ऐसी बात नहीं है, लेकिन क्योंकि इसकी जो उपलब्द जा है, वो एक लिमिटिड है, तो हम जहां से मैं NINP बैंगलोर से जैसे मैंने उनसे सीखा था इसको बनाना, तो उन्होंने बताया था कि दो किलो जो चारा है, वो हम दो किलो जो जो है, उनके सुखे चारे के अंदर मिला के खिला सकते हैं. ये जोला वैसे हमारे ACS Cert की स्पेशल पहल के उपर, हमने यहां पर जीलफ के अंदर ये फसिलिटी स्टार्ट की है, और हम यहां से अगर कोई किसान भाई लेके जाना चाहे, तो हम इसको बहुत खुशी-खुशी उनको हम देंगे, वो पहले बता दे हमें किस टाम आएंगे ताकि हम उनके लिए तियार रखें, तो ये हमारे हां से ले सकते हैं, हमने औरवों को भी दिया है, अभी हम केवी के आदमपूर को भी हमने इसका बीज दिया है, हमने अभी अमबाला पीडियो के उनके आफिस के अंदर भी हमने इसका बीज दिया है इसका क्योंकि वैसे बीज मार्केट में मिलता है अमेजन के उपर कुछ वो कहते हैं उनका अवेलिबल होता है लेकिन उसके अंदर कई लोगों ने जैसे दूर से मंगवाया भी साउथ में ज्यादा तर यह महरास्टा होए रा के अंदर होता है तो वहां से जो मंगवाया था उन लोगों का हम देख रहे थे उनकी लोगों की परतिकरियाएं तो वो कह रहे थे कि उनका उगा नहीं, उनका चला नहीं, लेकिन हमने इसी लिए ये एक ताजा मेंटेंट कर रखा है यहां पर और इसको हम बहुत खुशी होगी हमें फार्मर्स को देने में इसके अंदर कोई बहुत ज्यादा विशेशता की जरूरतें नहीं है बस इसके अंदर एक पानी मेंटें रखना होता है पानी जो है वो लगबग 4 इंच लेयर उसके अंदर बनी रहनी चाहिए और इसके अंदर लगबग 20 दिन के बाद में इसकी मिट्टी भी हम बदल सकते हैं क्योंकि इसमें नाइट्रोजन कंटेंट ज्यादा हो जाता है तो उसके मिट्टी अच्छी तरह से वो वैसे उपजाओ मिट्टी भी होगी क्योंकि उसके अंदर नाइट्रोजन कंटेंट और गयानिक मैटर ज्यादा है तो उसकी ग्रोथ उसी तरह से अच्छी तरह से मिंटेन होती रहेगी पानी इसके अंदर चेंज करने की जरूरत नहीं होती है अगर लगे, मान लिए उसके अंदर ग्रोथ के अंदर कुछ फरक लगता है पोदे के अंदर कहीं पीलापन पड़ता है तो उसको हम फानी को चेंज कर सकते होते हैं। जब भी आपको जरूरत लगे। अधर्वाइस इस तरह से कोई खास जरूरत नहीं है उसको चेंज करने के लिए उसके अंदर हम लगातार उसके अंदर एक दो बाल्टी एक दो दिन के अंदर हम डालते रहेंगे तो पानी उसके अंदर नया आता ही रहता है लगातार तो इसलिए इसके अंदर एक बार करने के बाद में कोई बहुत ज़्यादा इसकी जरूरते नहीं है इसके अंदर एक और थोड़े सी ध्यान रखने वाले चीज़ ये हैं कि सरद्यों के अंदर अजोला की ग्रोध वो कम हो जाती है इसलिए सरद्यों के अंदर इसको थोड़ा सा बजा के रखें हमने क्योंकि ये उपर से कवर किया हुआ है इसलिए हमारे पास में यह अभी तक चल रहा है, बाकी जो यहाँ पे RFS वगेरा के अंदर जिन्होंने पहले लगाया हुआ था, उनका आगे नहीं चल पाया है, क्योंकि ठंड के अंदर की ग्रोथ जो है, वो काफी कम हो जाती है, अदर्वाइस सारा साल के अंदर यह चारा उ अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है, तो जादा से यादा लाइक और शेयर जरूर करें, साथ ही चैनल को सब्स्ट्राइब करना ना भूले